प्रदेश के पूर्वी जिलों में बवंडर से भारी तबाही के बाद आज सीएम राजे भरतपुर के नगर विधानसभा क्षेत्र पहुँची हैं, जहाँ जनूथर गाँव में प्राकृतिक आपदा में मारे गए लोगों के परिजनों को ढांढस बंधाया और शोक संवेदना प्रकट की है। साथ ही हर संभव मदद की सीएम ने बात कही है। सीएम के साथ इस दौरान कालीचरण सर्राफ, कृष्णेंद्र कौर दीपा, सांसद बहादुर कोहली सहित विधायक और प्रशासनिक अधिकारी मौके पर मौजूद रहे। गौरतलब है कि प्राकृतिक आपदा में भरतपुर के 19 लोगों की मृत्यु हुई है, जिसमें 138 लोग वहीं यहाँ पर घायल हुए हैं। आपको बता दें कि प्रदेश में भरतपुर में सबसे ज्यादा तबाही इस प्राकृतिक आपदा के बाद देखने को मिली, जिसमें 19 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और 138 लोग लगभग घायल बताए जा रहे हैं। कुल मृतकों का आंकड़ा यहाँ पर लगभग 40 है और घायलों की संख्या 250 के करीब बताई जा रही है। उसमें से 19 लोगों की मृत्यु सिर्फ और सिर्फ भरतपुर से हुई है और 138 लोग घायल बताए जा रहे हैं। पाली के देसूरी में किशोरी मानसी के आत्महत्या मामले में।